आज सिविल सर्विसेज के पूरे महकमे में आज खुशियां मनाई जा रही होंगी। पूरे देश भर में आज civil services day की चर्चा होगी। क्यों? क्योंकि इतने सारे लोगों में से लगभग तेईस सौ लोगों, तेईस सौ सिविल सर्वेंट्स में से महज तेरह लोगों को चुना गया है और ये तेरह लोग भी डिवाइडेड हैं। जैसे कि आज है civil services day और ये वीडियो जो है वो लिस्ट बता रही है आपको कि किस सिविल सर्विसेज को, किस सिविल सर्वेंट को कौन-कौन से क्षेत्र में अवार्ड मिले हैं, उनके क्या नाम है, वो क्या करते हैं, कौन सा रोल में है, वो सारी बातें हम आपको बताएंगे। बस आप वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। ये है, शुरू करते हैं शुरू से। तेरह अवार्डी हैं, पच्चीस सौ बीस नॉमिनेशंस हुए थे इस बार और तेरह अवार्डी हैं, मतलब बोले तो तेरह लोगों को अवार्ड दिया गया इस बार, ठीक है। सो, जितने भी मिनिस्टर लोग हैं सब लोग आए थे मोदी जी के साथ, भाई यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र जी भी आए थे। और ये कहा गया है कि ये जो नॉमिनेशंस हैं वो भारत के सत्तानवे परसेंट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट से होकर आए हैं। आप समझ सकते हैं, मतलब सत्तानवे परसेंट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट्स, है ना। चलिए अब क्या है, ये जो हमारे तेरह अवार्ड है ना, होने तो पंद्रह चाहिए थे लेकिन इस बार तेरह ही कन्फर किए गए हैं। तो तेरह में से, जैसे पंद्रह थे तो पंद्रह में से लगभग आठ अवार्ड इनिशिएटिव्स के लिए गए हैं कि कौन से इनिशिएटिव्स अलग-अलग सिविल सर्वेंट्स ने, कलेक्टर ने, डीएम ने या फिर ऑफिसर्स ने लिए हैं। और सेवन अवार्ड इनोवेशन पे हैं, क्या कुछ नया कर दिया है उन लोगों ने उस डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। प्लस इन लोगों को बीस लाख रुपए भी मिलेगा, एक सर्टिफिकेट मिलेगा और एक शील्ड मिलेगी। तो मतलब इट्स एन इनक्रेडिबल अचीवमेंट। अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी लाइफ वही नहीं रुकती है जब आप IAS या यूपीएससी क्रैक कर जाते हैं। उसके बाद व्हाट्स नेक्स्ट में यही आता है कि पीएम से एक्सीलेंस अवार्ड कैसे मिले, ठीक है। दूसरी चीज़, पीएम मोदी ने बड़ी शानदार चीज़ें कुछ कही हैं, मैं कोट करके इसमें बताता हूं। उन्होंने कहा है कि India is number one in digital payment, सबसे पहला, क्योंकि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन भी है। India is one of the countries where mobile data सबसे चीपेस्ट है। लिटरली यकीन मानिए मोबाइल डाटा सबसे चीपेस्ट है। और today the country's rural economy is transforming India, ठीक है। ये जो पैरामीटर है जिसपे पांच पैरामीटर्स पे इस पे जज किया गया है, मतलब पांच स्कीम्स पे। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी सिविल सर्वेंट ने इस कैटेगरी में सबसे बेस्ट किया है तो उसको अवार्ड मिलेगा, जो है क्वालिटी एजुकेशन, ठीक है, समग्र शिक्षा, स्वच्छ भारत जो है, स्वास्थ्य भारत जो है, हेल्दी भारत, उसके बाद स्वच्छ जल जो है, हर घर जल, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम और इनोवेशन कैटेगरी। ये आपके प्रीलिम्स के लिए भी स्कीम्स के तौर पे काफी ज्यादा रेलेवेंट है, ठीक है।
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो इनोवेशन सेंटर में सबसे पहला जो अवार्ड गया है वो है राज राजेश भूषण जी, जो कि secretary of ministry of health and family welfare हैं और नेशनल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के जो प्रोग्राम रन कर रहे थे उनको मिला है। सो कंग्रेचुलेशंस इनको, ये लाइव बिल्कुल अभी आज की तस्वीर है, ये उनको मिला है। बहुत सब कुछ बहुत खुश होगा भाई, है ना। पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान, जो हमारी ट्रेन चलती है पीएम गति शक्ति, उनके लिए डीपीआईआईटी यानी कि department of promotion and industry and internal trade, ये हैं सर विवेक जैन, अनुराग जैन सॉरी, IAS हैं, सेक्रेटरी ऑफ डीपीआईआईटी, उनको ये अवार्ड मिला हुआ है। ये इनोवेशन में था। अब हम आते हैं प्रमोशन, प्रमोटिंग स्वच्छ जल, क्लीन जल थ्रू हर घर जल योजना। अभी मैंने एक वीडियो निकाली है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा वीडियो के साथ। ये हैं मैडम भाव्या मित्तल, ये कलेक्टर हैं बहरोनपुर डिस्ट्रिक्ट की, मध्य प्रदेश में पड़ता है। वहां पे हर घर जल, लगभग 248 या सड़सठ विलेजेस हैं, उसमें हर घर जल हर घर में नल, वो प्रोग्राम लेकर आई हैं। ठीक है, तो काफ़ी इनिशिएटिव काफ़ी शानदार रहा है, इनको मिला है ये अवार्ड। साइमल्टेनियसली इसी पे आता है हमारा कंचीपुरम डिस्ट्रिक्ट, जो कि डॉक्टर एम आरती हैं, ये भी IAS ऑफिसर हैं और डेप्यूटी कमिश्नर हैं वहाँ पर, इनको भी मिलता है हेल्थ से संबंधित अवार्ड। ठीक है, हालांकि दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे हमारा बहरोनपुर आता है जिसको अवार्ड इनको मिला है, दूसरे नंबर पे ये डिस्ट्रिक्ट आती है कंचीपुरम जिसको अवार्ड मिला हुआ है, क्लीन जल हेल्थ से रिलेटेड पूरा अवार्ड मिला हुआ है। ऑलराइट, अब आते हैं हम promoting quality education with equitable and inclusive classroom, जो मैंने अभी पहले आपको समग्र शिक्षा का बताया है। ठीक है, तो अब कौन है भाई? चित्रकूट के डीएम हैं आनंद अभिषेक जी, अभिषेक आनंद ये हैं, इनको अवार्ड मिला है। और गुजरात के एम नागराजन जी हैं, ये डिप्टी कमिश्नर हैं मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट के, इनको भी समग्र शिक्षा के तहत ये पीएम एक्सीलेंस अवार्ड मिला हुआ है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के लिए स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब आइए देखते हैं holistic development through aspirational district का जो प्रोग्राम है वो एक तो भाई जम्मू एंड कश्मीर के दो डिस्ट्रिक्ट को जा रहा है। कौन सा? एक है सैयद शहरिस डॉक्टर हैं, डिप्टी कमिश्नर है बारामूला डिस्ट्रिक्ट की ये, और एक है सुशांत गौरव जी, वो भी डिप्टी कमिश्नर है गुमला डिस्ट्रिक्ट के, झारखंड के। ठीक है, होलिस्टिक एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम जो कि फोकस करता है सैचुरेशन अप्रोच के लिए, प्रोग्रेस के लिए, है ना, तो इनको मिला है ये अवार्ड। ठीक, अब आइए देखते हैं अब आगे क्या है। प्रमोटिंग स्वस्थ Bharat, healthy Bharat through wellness centres, इनको महाराष्ट्र के लातूर डिस्ट्रिक्ट के डेप्यूटी कमिश्नर हैं पृथ्वीराज बीपी, IAS ऑफिसर, इनको मिला है। और दूसरा अनकप्पली डिस्ट्रिक्ट है आंध्रा में, जो रवि पटन शेट्टी, ये IAS ऑफिसर हैं, ये इनको मिला है ये वेलनेस सेंटर के लिए। सो ये इनिशिएटिव्स अवार्ड हैं, okay, promoting and initiatives award.
अब आते हैं Gujarat will be recognise as innovation state. तो इनोवेशन के क्षेत्र में जो हमारी शाह मीना हुसैन जी हैं उनको ये अवार्ड मिला है। She is also principal secretary and commissioner health of Gujarat and she is also been awarded from state organ and tissue transplant organisation, SOTTO जिसको कहते हैं। सो, ये रहे आज के list. Simultaneously last but not the least, जो हमारे इनोवेशन डिस्ट्रिक्ट हैं उनको अवार्ड मिला है। रामपुर के डीएम को रविंद्र कुमार मंदेर, ये हैं साहब, इनको अवार्ड मिला है for Sanvardhana vocal for local initiative. तो ये भी इनिशिएटिव आप अपने प्रीलिम्स और मेंस के लिए डाल सकते हैं। ये आप जो है ना पीएम एक्सेलेंस अवार्ड, ये अपने मेंस के आंसर में भी आप बहुत बखूबी लिख सकते हैं। ऑलराइट, किसको मिला था, किस वजह से मिला था। ऑलराइट, अब ये सनी के सिंह, ये अरुणाचल प्रदेश के डिप्टी कमिश्नर हैं चांगलांग डिस्ट्रिक्ट के, इनको भी इसी तरीके का अवार्ड मिला है, implementing new age learning centre. So एक इनोवेटिव शानदार इनोवेशन उस जगह पे किया है जहाँ पे शिक्षा बहुत ही कम है, रीच बहुत कम है, तो एक ज़बरदस्त अचीवमेंट है ये, ठीक है। ऑपरेशन परिवर्तन, ये महाराष्ट्र के एक ज़िले को दिया जाता है। बेसिकली ऑपरेशन परिवर्तन अल्कोहलिज्म को ख़त्म करने का है, नशा मुक्त, नशा बंद करना, शराब बंद करना, क्योंकि आपको पता है महाराष्ट्र में और खुली शराब वगैरह बहुत ज़्यादा ट्रेंड में रहती है हमेशा से। उसको रोक लगाने के लिए और बहुत ज़्यादा काबू करने के लिए वहाँ के एसपी को श्री श्रीपी सरदेश पांडे जी को ये अवार्ड दिया गया है, है ना। सो, ये पूरे के पूरे जो हमारा पीएम एक्सेलेंस अवार्ड की जो सेरेमनी थी आज के दिन पे, मोदी जी ने कुछ शानदार चीज़ें कुछ कही हैं, ठीक है। अब जैसे कि आ, ये देखिए, it's our collective responsibility to fulfil dreams of the freedom fighter in the Amrit Kaal. जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके ड्रीम को फुलफिल करना, यही हमारे इस अमृत काल में क्या है, प्रण है, उद्देश्य है। पिछले नौ पिछले नौ वर्षों में भारत आज जहां पहुंचा है उसने हमारे देश को बहुत ऊंची छलांग के लिए तैयार कर दिया है, ठीक है। तो और देश की ब्यूरोक्रेसी वही है, अधिकारी कर्मचारी वही है, लेकिन परिणाम बदल गए हैं। इन्होंने ये कहा है कि पिछले नौ सालों में कुछ लोग तो वही हैं जो पिछले सरकार में भी थे, लेकिन इस साल पिछले नौ सालों में परिणाम बदल चुके हैं, इनिशिएटिव्स बदल चुके हैं, इनोवेशंस बदल चुके हैं, ठीक है। पंच प्राणों की प्रेरणा से जो ऊर्जा निकलेगी वो हमारे देश को वो ऊंचाई देगी जिसका वो हमेशा से हकदार रहा है। कुछ शानदार बातें इन्होंने कही है। भाषण सुन के तो खैर मजा आ ही जाता है। अच्छा, ये है हमारे की हाइलाइट्स कि इन सारे स्कीम्स पे पिछले दो दिनों में बात की गई है। एक तो हमारा क्या है, हमारा थीम है Viksit Bharat, empowering citizens and reaching the last mile, ये हमारी थीम है। इस पे मोदी जी ने एक ई बुक भी निकाली है, ठीक है, वो आ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन बस निकाली है तो आप देख लीजिएगा, ठीक। संविता स्कीम, CP Grams, mission Karmayogi, aspirational district vision at hundred, good governance, DARPG, Swachhata campaign 2.0। ये वही टीम है जो इस पूरे अवार्ड में जितने भी लोग नॉमिनेट थे उनको सेलेक्ट किया है और फिर तेरह फाइनलिस्ट को निकाला है। यही टीम ये भी करती है और यही टीम स्वच्छता कैंपेन में भी थी। चिंतन शिविर, पीएम गति शक्ति, मैंने यहाँ गेट लिख दिया है तो गेट को मुझे माफ़ करिएगा, गति शक्ति होना चाहिए। तो ये कुछ स्कीम्स है जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए भी काफ़ी ज़रूरी है और मेंस के लिए भी काम आ सकती है, इनके एग्जाम्पल्स काम आ सकते हैं। और मोदी जी ने एक मोटो बताया है कि मोटो क्या है हमारे नेशन का, motto of the government is nation first citizen first. ठीक है, ये मोटो है हमारा। ठीक है, हेलो मोटो नहीं, ये मोटो वाला मोटो है ना। उम्मीद करता हूँ आपको वो चीज़ें अच्छी लगी होंगी। और दोस्तों हमारा ये दो civil services day के लिए स्पेशल प्रोग्राम है, a day in a life of city magistrate. ये वीपी मिश्रा सर हैं, बहुत योग्य हैं और एसडीएम से प्रमोट होकर अब सिटी मैजिस्ट्रेट बने हैं शाहजहांपुर में। आप ज़रूर इनकी कहानी सुनिएगा और civil services day पे इनका क्या कहना है वो सुनिएगा। एक मेरा वॉइस ओवर है बहुत ही अच्छा, लोगों लोगों ने बहुत तारीफ़ की है, तो बेशक इसको ज़रूर सुनिएगा। शाम को चार पाँच बजे ये आज रिलीज़ होगा। History of civil services day के बारे में बहुत ही अच्छा आ, हमारी एडिटिंग टीम ने काम किया है। तो I am sure आपको ये सारा प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। कोई इन्फॉर्मेशन अगर हमसे मिस हुई होगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। और अपने मोबाइल के ज़रिए इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे आप तो आपको ऐप पे हम डायरेक्ट ले चलेंगे। वहाँ पे आईओएस में और एंड्रॉयड दोनों ही ऐप पे आपको डाउनलोड कर सकते हो आप। चूंकि 4.5 रेटिंग है तो बहुत क्वालिटी कंटेंट और ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, है ना। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। मेरी आवाज़ में और भी चीज़ें सुननी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, है ना। चलिए, thank you, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।